नमस्कार साथियो न्यूस क्लिक में हम आपका स्वागत करते हैं 19 और 20 जन्वरी साल 1990 में कस्मीरी पंडितों का कस्मीर से बहुत बड़े अस्तर पर पलायान हुआ लेकिन इसे समझना इतना आसान नहीं है कस्मीर एक पहली है और इस पहली के अंदर कस्मीरी पंडित भी एक पहली है इसी पर बाचीत करने के लिए कस्मीरी पंडितों के विसे पर बाचीत करने के लिए हमारे साथ हैं कस्मीर नामा और कस्मीर और कस्मीरी पंडित के बहुचर्चित लेखक असोग कुमार पांडे तो 1922 जनवरी का जो बहुत बड़े अस्तर पर पलायान हुआ वो तो एक दिन की घटना है लेकिन इसकी जो प्रिष्ट भूमी बन रही थी वो आजादी के पहले यानि 1947 के पहले और उसके बात क्या थी इस पर आप बताएं आपकी रिसर्च क्या कहती है इस पर जाहिर तोर पे कोई भी घटना जो होती है छणों में भले वो घटना घटती है एक रात में या एक दिन में जो घटना घटी है उसके पीछे वर्षों का इतिहास होता है तो कश्मीरी मुसल्मान और कश्मीरी पंडितों के बीच का जो रिष्टा है उस रिष्टे की जो कश्मकश है वो इतिहास में जब तक आप उसको समझेंगे नहीं तब तक ये समझपाना बहुत मुश्किल है कि नबे क्यों हुआ बहुत पीछे अगर आप ना भी जाएए डोगरा पीरियट को अगर आप देखे तो डोगरा पीरियट वो था जिसमें कश्मीरी पंडित पढ़े लिखे थे और वो सरकारी नौकरियों में थे 1846 में डोगरा वहाँ पे आते हैं साशन में 1846 से लेके 1947 की बीच में उनका साशन रहा हूं तो आप देखेंगे कि नौकरियों में कश्मीरी पंडित थे वहाँ पर हाला कि जो उचे दर्जे की नौकरियां थी उनमें बाहर के लोग थे पंजाबी थे और आप देखते हैं कि एक समय कश्मीरी पंडितों नहीं या अंदोलन चलाया कि कश्मीर कश्मीरियों के लिए उस अंदोलन के चलते वहाँ पर राज जिनागरिक्ता कानून बना जो 35 एक बेस है लेकिन मुस्लिम जो थे वो इस कम्टीशन से लंबे समय तक बाहर थे वो जातर खेतिहर मजदूर थे या फिर बुनकर थे और बाकिस सब कुछ थे लेकिन 1925-26 के आस पास मुस्लिमों का जो पहला कलास है वो पढ़कर आता है बाहर से पढ़कर आता है कुछ लोगों ने अलीगर से पढ़ाई की कुछ लोगों ने लहाओर से पढ़ाई की और आप देख रहे हैं कि शेख अब्दूल्ला उसी पहले दौर में से थे कि 1930 में वहाँ एक आंदोलन शुरू होता है और वो आंदोलन अंत में कश्मीरी मुसल्मानों के लिए नोकरियों और अन्य अधिकारों की मांग का आंदोलन बनता है यह पहला वहाँ पर आंदोलन था और मैं आपको बताओं कि 1930 से लेकर और 1990 के पहले तक लगातार नौकरियों को लेकर कश्मकश है किवल सरकारी नौकरियां थी बाकी विकास हुए नहीं कश्मीरी पंडित हमेशा से उसमें हावी रहे थे तो जैसे ऐसे कश्मीरी मुसल्मान वहाँ पर आने लगे एक ये चिंता उनकी पैदा होने लगी कि हमारे हाथ से नौकरियां चली जाएंगी तो कैसे काम चलेगा जब उनको रिजरवेशन दिया गया तो ग्लांसी कमेशन और उसके बाद वही सारे तर्क मेरिट के और बाकी सब उठाए गये जो बाकी जगों पर उठाए जाते थे लेकिन बाकी जगों पर जाती थी तो मामला अलग बना यहाँ चुकि धर्म था तो मामला सामपरदाइग बना 1947 के बाद आप देखते हैं कि वहाँ पर लैंड रिफार्म होता है लैंड रिफार्म जब होता है तो बड़ी संख्या में जमीन जो है वो मिलती है वहाँ पर उन कश्मीरी मुसल्मानों को जो कि अब तक खितियर मज़दूर थे लेकिन जमू में इसका उल्टा होता है जमू और कश्मीर के बीच में जो टसल शुरू हुई उसमें कश्मीरी पंडितों ने सीधे हिस्सा तो नहीं लिया लेकिन कश्मीरी पंडितों के मन में एक आक्रोश उस समय पैदा हुआ उसके बाद आप देखते हैं 30-70-30 का फामूला आया यानि वो आपस में लगातार एक कश् पिकूलियर इस मामले में कि कश्मीर में तो वो माइनार्टिक थे लेकिन अखिल भारती अस्तर पर मेजार्टी के हिस्सा थे इसलिए भारती राची जो था दिल्ली था उसमें उन्होंने अपनी ताकट ढूड़ी जब हालाल नहरू हो या इंद्रा गांधी उनके सेक्रेट जो है वो बढ़ी और जब वहां पर मुवमेंट शुरू हुए तो उस मुवमेंट में दोनों के बीच में तना तनी आपको लगातार दिखाई देती है हम जब हिंदी भासे छेतर के लोग देखते हैं कस्मीर को तो उनको आम तोर पर यही समझ में आता है कि मुस्लिम अबादी वहां पर बहुत बड़ी है और पंडित बहुत छोटे में रहते हैं और यह बहुत अलग अलग समुदाएं हैं और इसलिए मुसल्मानों ने उनको वहां से ख़देर दिया तो लेकिन जो आप तो आप तो आपने प्रिसर्च के तो एतिहासी ग्रूप से जो उनका समाजिक ताना बाना था वो भूल में किस तरीके से पसरे हुए थे इसको आप बताएंगे देखिये कश्मेरी पंदितों के जो जनसंखेया रह lying वë 4,5-4% के आसपास रही है घाटी के अंदर की बात करना हूँ। और बाकी दूमानों के जनसंखेया रही है लेकिन मज़्यदार बत ही एक कश्मेरी पंदित कसी एक इलाके में आपको नहीं मिलेंगे अगर आप 90 के पहले देखते तो शायद ही कोई ऐसा गाउं होता जिसमें कुछ कश्मीरी पंडित परिवार आपको नहीं मिल जाते अगर आप श्री नगर की बात करेंगे तो हबा कदल में कश्मीरी पंडित थे रहनावाडी में कश्मीरी पंडित थे लेकिन इसके अलावा बरबर्शा जैसे इलाकों में भी कश्मीरी पंडित थे मतलब वहां पे कोई घेटो आईजेशन नहीं हुआ था वह प्रापरली मिक्स पापुलेशन थी हिंदो मुस्लिम की मिली हुई पापुलेशन थी अलग अलग धर्म के मामले में आप कह सकते हैं ल या उस भाषा के साहरे वो जमू के लोगों से नहीं जुड़ पाता है लेकिन वहां पर उस भाषा से जुड़े हुए थे मैं आपको एक च्छोटा सा उधारार दे के बताऊंगा वहां पर जो शिवरात्री होती है उसको हिरात कहते हैं हिरात के अगले दिन सलाम महारा होता है महारा मतलब महाराच कश्मीरी पंडित के लिए यानि मुसलिम जो होते हैं वो कश्मीरी पंडितों को सलाम करने जाते हैं ऐसे ही बकरीत के अगले दिन कश्मीरी पंडितों के हाँ वो कच्चा मतन पहुंचाते हैं तो कल्चर के तोर पे कश्मीरी पंडित और कश्मीरी थे कि इन सारे दूंदों के बावजूद अगर आप किसी भी पुराने कश्मीरी पंडितिया मुसल्मान से मिलेंगे तो वो आपको उस दोर की बात करते हुए रोता हुआ दिखाई दे सकता है। कश्मीरी मुसल्मान कई बार गलानी में दिखाई देता है कि हमसे ये बड़ी गलती हो गई कि हमने उनको जाने दिया भले उसके लिए वो डारेक्ट जिम्मेदार हो या ना हो और बहुत सारे परिवार आने के बावजूद उनके बीच में उसी तरह के दोस्ती एफिनिटी ब बाते आती हैं जिसका आपने उल्ले किया अपने किताब में इसे आप बताएंगे और कितने लोग बाहर गए दो तरह के अतिरेक हैं एक अतिरेक कहता है जो कश्मीर में चलता है घाटी में कि जगमोहन साहब आये उन्होंने प्लानिंग किया और रात और रात कश्मीरी प्लानितों को निकाल दिया मारा पहले और फिर निकाल दिया माफ कीचे का ये दोनों अतिरेक सही नहीं है ये मुर्तापून समझ है कि कोई राज़ेपाल जिसने 18-19 जन्वरी को जॉइन किया है वो उसी दिन रात को निकाल देगा पहली बात और दूसरी बात कि किसी एक ब पहलेद ना धोने की विवस्ता जितना दर्द कश्मीरी पंडितों ने विसथापन में जहला है उससे कहीं कम दर्द जम्हूं में रहते वे नहीं जहला है वह आमानविये परिस्थितिएयां घिसमें कश्मीरी पंडित रहे हैं अगर कोई इसको छोटा करके बताता है तो य एक भी कश्मीरी पंडित का बचना मुश्किल हो जाता इसके साथ एक बात जोड़ दों कि वो दौर ऐसा था अगर अब्दुलत साब को पढ़िये तो वो दौर ऐसा था जब हमारी प्रशासन वेवस्त था हमारी आई भी हमारी आर्मी सब ध्वस्त हो चुकी थी आर्मी बहु रहते हैं कि नहीं एकदम जरूवत नहीं है किसी आतंकवादी को छोड़े जाने की उसके बावजूद केंदर सरकार अपने ग्रहमंत्री महोदै और बाकी लोग दबाव डालके वहां जब आतंकवादियों को रिहा करते हैं तो वो छोटा सांदोन अचानक बड़ा आंदोन हो जाता है 1986 में जो धानली चुनाओं में हुई थी उसके बाद लगातार जमात इस्लामी मजबूत हो रहा था और लोगों को लगातार ये एहसास करा रहा था कि हिंदुस्तान के साथ आपका भला नहीं है क्योंकि डिमोकरिसी हिंदुस्तान आपको प्रैक्टिस नहीं करने दे रहा है ये एक बड़ा कारण है मैं आपको बताऊं 1947 के बाद से शायद ही कभी कश्मीर में डिमोकरिसी प्रैक्टिस होने दी गई हमेशा सरकारें दिल्ली से गिराई और बनाई जाती रही जातर तो कांग्रिस की सरकार थी तो जब उस समय गुस्ता अपने चरम पे था उस समय जब आपने आतंकवादियों को छोड़ दिया तो अचानक उनका जो उत्सा था वो बढ़ गया महौल ऐसा था कि वहां पाकिस्तानी बसे लगती थी पिंडी पिंडी रावल पिंडी का नारा लगता था और वहां से युवाओं को ले जाके पाकिस्तान में ट्रेनिं पंडित और बाहर के हिंडू थे ऐसे ही रेडियो का टैक हुआ लासा कौल साब को मारा गया आप देखिए कि नेशनल कानफरेंस चुकि भारत के हितों का प्रतिन हितों करती थी तो सबसे पहली जो हत्याएं हुई वो नेशनल कानफरेंस के लोगों की हुई मुहम्मद यू कश्मीरी पंडित जो थे मिनिस्क्यूल से माइनार्टी थे चार परसंट जब उनके खास लोगों को मारा गया निलकान गंजू साब को मारा गया तो भले आप कहते रहें कि वह पुलेटिकल वजहों से मारा गया था लेकिन सचाई यह है कि कश्मीरी पंडितों के अंदर एक कश्मीरी पंडितों को मारा तीन साड़े तीन सो कश्मीरी पंडित जो समय मारे गये उसने एक डर पायदा किया और उस डर में जगमोहन जी ने बज़ाए कोई राहत देने के रास्ता दिया निकलने का पहली बात और जो गुस्साथा उस गुससे को भढ़काने का काम किया अपने बयानों से, आप देखिए कि 19 की रात को तो ये हुआ, 20 को एक जलूस निकला, गौकदल पे फाइरिंग हुई, गौकदल पे 50 से अधिक लोग मारे गए, वो गुस्सा और भड़का रात को फिर जलूस निकला, तो सारा कुछ मिला के आप देखिए, सरकारे पुरी तरह से विफल हुई, और समाजिक सांस्कृतिक विवस्था बुरी तरह से विफल हुई, और अराजकता ने उसके अपने हाथों में ऐसे ऐसे ले लिया, कि जो समाज के अराजकता तो थे, उन्होंने उसका फाइदा उठाया, कुल मिला जुला करिए कि कि कश्मीरी पंडितों को कोई ये सोचके नहीं निकला था कि हम दुबारा वापस नहीं आएंगे, उन्होंने ताले बंद किये थे, और अपने पडोसियों को जो मुसल्मान ही थे जहाता, उनको चावी दे के आए थे, और उनको लगता था कि वह वापस लोटेंगे, और 95-96 तक उनके घर बिलकुल स तो फिर वो लूट मार शुरू हुई और फाइनली डिस्ट्रेस सेलिंग हुई, जिसमें बहुत कम दामों पे, श्री नगर में तो कम से कम जहातर संपतियां बेच दी गए। जो पंडित डरा हुआ महसूस करें, वे इन केंपों में जा सकते हैं, जो करमचारी घाटी छोड़कर जाएंगे, उन्हें तनखवाह मिलती रहेगी। ये जो पॉइंट है, इस पॉइंट का मतलब क्या है अगर आप बता पाएंगे। वही समझ में आया, ये तो वही बता पाएंगे। अपने किताब में बहुत डिटेल दिया है, हलांकि कुछ समझ में आता नहीं है, उससे खुद को केवल डिफेंट किया है। लेकिन इसके घटना नहीं है, कई सारी घटना है, जैसे घटना से जगमोहन वहां से हटाएंगे। वहां के मीरवायस थे, उनके हत्या हो गई। वहां एक कल्चर है तो वहां से हस्पिटल से उनका जूलूस निकला। और लोग नारास थे बाद में तो ये आया ही कि उनके अपने लोगों ने मारा था उस समय भी वजहा था अभी बुल्ला और बाकी लोगों ने उनसे कहा कि आप जाएए चुकि वो कश्मीर के धर्मगुरू है तो वहां पर अपनी तरफ से चक्र चड़ाईए और शंधांजरी दीजिए लेकिन इन्हों ने वो काम नहीं किया उसकी जगह पर हुआ कि उस जलूस पर गोलियां चली और उस जलूस पर जब गोलियां चली तो ये हालत थी कि जो मिरवाय सहब थे उनकी लाश को भी दो गोली लगी तो जो गुसा आतंकवादियों के खलाफ हो सकता था वो गुसा हमारे खिलाफ हो गया जग महंजी ने बयान दिया कि सारे कश्मीरी आतंकवादी हो चुके हैं और मैं एक एक कुछ उन्चुन के साफ कर दूँगा क्या कहना चाहरा थे कि सारे कश्मीरियों को मार देंगे जो एक इन्होंने शुरू किया घर-घर में घुसके तलाशी लेने वाला उसमें बिलकॉल का कहना है कि दौरान बहुत सारी बत्तमीजियां हुई तो जो पुरा माहौल बनाया वो आग में घी डालने वाला माहौल था उन्होंने किसी से बात करने की कोशिश नहीं की कुछ ऐसा कुछ भी करने की कोशिश नहीं की जिससे शान्तिकी तरफ हो उन्होंने केवल सैनिय समाधान सोचा और एक और बात यहां पे दिल्ली में मिनिस्पल कमिशनर रहते हुए और पिछली बार जब वो गया था जब फारुक को बरखास नहीं ने किया था उनकी जो इमेज थी वो एंटी कश्मीर और एंटी मुसल्मान की इमेज थी अब इसी बात पे 1990 से लेकर आज तक जो 30 साल बीट गए इसमें हम एक बड़ी प्रिश्ट भूमी बनाते हैं कि भारतीय राज जो संविधान से चलता तो है लेकिन एक पर्सेप्सन छिपी होती है कि हिंदू राश्ट रहे और वहां पे मुसलिम बहुत संक्यक जन संक्या इस पर्सेप्सन के अंतरगा जो 30 सालों में हुआ कस्मीरी पंडितों के साथ त्रिफ्यूजी कैम बनाए गए लॉट नाइस थी ती ये सारे को मिला करके क्या आप किरा है देखे तत्थ ही ये है कि कश्मीरी पंडितों को सबसे ज़्यादा कश्ट छेलना पड़ा और वापसी के लिए कोई महत्वपूर्ण कारे नहीं हुआ दूसरा तत्थ ही जब तत्थ ही दें तो सारे तत्थ ही देने चाहिए पचासजार मुसल्मान भी निकले थे उनकी कभी बात नहीं होती है वो फिर कभी बात करेंगे आठ सो कश्मीरी पंडित परिवार ऐसे हैं जो कश्मीर के अंदर रह गए तो पचासजार मुसल्मान निकलके गए कहां थे वो भी जमू आये थे और दूसरी जगों पर गए थे वहां पर आठ सो कश्मीरी पंडित परिवार ऐसे हैं जिन्होंने घाटी कभी नहीं छोड़ी अच्छा ये जो आपका विस्थापन भी हुआ है वो कोई केवल 19 जनवरी या 20 जनवरी 90 को नहीं हुआ है तब से लेके 97 तक लगातार चला है और उसमें बहुत सारी चीजे हैं सिर्फ यह नहीं यह रोजगारों का भी मामला है बहुत सारी चीजे हैं अभी लेकिन मुटा मुटी मालने की यही मामला है तो 800 कश्मीरी पंडित परिवार वहां पर है उन कश्मीरी पंडित परिवारों के हालत यह है कि उनके उपर कोई ध्यार नहीं देता है अभी मौझूदा समय में 800 कश्मीरी पंडित परिवारों नहीं किताब में मैंने पूरा एक चप्टर उनके उपर दिया है आपको बताओं कि वहाँ पर मुफ्ती मौहमत साइद के समय में जब कंग्रिस की यूपीय गौर्मेंट थी तो वहाँ कश्मीरी पंडितों को वापस लाने के लिए कैंप्स पनाये गए वहाँ नौकरियों में रिजर्वेशन दिया गया और लगभग 8000 के आसपास लोग वहाँ जाके उन कैंप्स में रह रह रहे हैं और नौकरिया कर रहे हैं लेकिन जो कश्मीरी पंडित वहाँ रह रह रहे हैं उनके लिए किसी नौकरिया कोई प्राविजन नहीं किया गया तो इन्होंने मांगी कि उसमें भी नौकरिय दी जाए इनकी मांग हाई कोर्ट में ये पहुँचे हाई कोर्ट से केस जीत भी गया लेकिन उसके बाद सिख भी उसमें आ गया अभी तक वो जहां के तहां अटका पड़ा हुआ है अभी जो 370 हटाये गया 35 हटाये गया तो उसके बाद भी लोगों को लगा कश्मीरी पंडित वापस चले जाएंगे लेकिन मेरा सवाल वही है कि 370 और 35 से कश्मीरी पंडितों को क्या नुकसान था वही वहां के नागरिक थे ही उनको वह सारे अधिकार थे जो किसी और नागरिक को है कश्मीरी पंडितों की वापसी का मतलब सिर्फ एक ही हो सकता है कि जैसे वह उन इलाकों में सबसे मिल जूल के रहते थे वैसे ही वो उन इलाकों में दुबारा से जाकर रह सकें अगर उनके लिए आप कोई कैम्स बनाके उनको वापस लाता है सैकलूटेड उनको किसी इलाके में लाते है तो वो वापसी नहीं होगी और वो कश्मीरी समाज का उस तरह से अपने आपको हिस्सा भी नहीं महसूस कर पाएंगे वो एक घ्टों में रहेंगे वो सेक्लूटेड रहेंगे और बलकि दोनों समदायों के वीच में जो नफरत है वो और बढ़ेगी नफरत कम तो तभी होगी ना जब परोसियों की तरह रहेंगे मुझे नहीं लगता है कि वापसी को लेके उनकी वापसी जो उनका अधिकार है उसको लेके सरकारें गंभीर हैं हो यही रहा है कि उनका जो दर्द है उनका जो पेन है उस पर राजनीती करने की कोशिश बहुत जादा की जा रही है और कश्मीरी पंडितों का एक हिस्सा खास्त और पर जो पनुन कश्मीर वाला हिस्सा है वो पूरी तरह से इसमें RSS का बगल बच्चा बन गया है और उनकी राजनीती कर रहा है अब इसी दोर में एक बहुत महत्वपूर मोडा आता है आर्टिकल 370 का खात्मा उसके बाद कश्मीरी पंडितों के बड़ी इस्थिती हम लोग तो यही समझेंगे जो हिंदी बासी के चेतर है कि चलो अब वो मिल जाएंगे जो एक बहस चलती है क्या आपको लग रहा है इसी इस्थिती है मैंने वही कहा कि 370 हटने से या 35 हटने से कश्मीरी पंडितों को अलग से क्या मिल गया 370 और 35 तो यही था ना कि कश्मीरियों को कुछ खास अधिकार थे कश्मीर के अंदर तो वो सारे अधिकार तो कश्मीरी पंडितों के पस पहले से थे मैं आपको बताओं कि दो तरह के बिल्कुल इसमे रियक्शन देखने को मिले यहां के कश्मीरी पंडितों ने बहुत जस्ड मनाया यहां के मतलब जो बाहर निकल आए है बहुतन ख्यकने सबने नहीं। जब मैं कश्मीर गया, अक्टूबर में कश्मीर गया और संजाइ टिक्कु जो वहाँ पर लीडर है कश्मीरी पंडितों के, कश्मीरी पंडित संगर समीति के, जब उनसे मैंने बात की तो उन्होंने कहा, कि यहां पर शोरगुल मचा है इसने हमारी जिंदगी वहां पर और मुश्किल कर दी है तीन सो सतर और पैतिस एक जो हटाया गया है उनका कहना है कि यह कश्मीरी समस्या को कश्मीर की समस्या को सौ सालों के लिए और उलजहा देगा और कश्मीरी पंडितों का लोटना और मुश्किल कर देगा आप से यंतिन सवाल एक सामानी सी बात चलती है कि जिन लोगों ने दर्द सहा होगा वो लोग दूसरे के दर्द को समझते होंगे लेकिन जिस तरह के नेतित्व करता है कश्मीरी पंडितों के उससे लगता है कि वो जो एक बुरा समझता एक कस्मीर असान तच्छेत रहे और अपनी दर्द को सह रहा है उससे वो जुड़ नहीं पाते है क्या ऐसा है आपका लगता है हाँ धर्म के राजनित ने ऐसा किया है यह सच्छाई है देखे दो तरह का होता है एक तो यह कहा जाता है कि यह दर्द मैंने जहला यह किसी और को न जहलना पड़े जो दर्द मैंने जहला वो किसी और को न जहलना पड़े दूसरा होता है मैंने जहला है अब सब को जहलना पड़ेगा तो यह जो रियक्शनरी वाला तरीका है जैसे अभी मेरी एक जगा एक कारिक्रम में हम थे तो पनम कश्मीर के बढ़े निता थे वो लगातार इन सारी चीज़ों को कह रहे थे मैंने का ठीक है ये तो हो गया आगे क्या ये जो बदले की राजनीती है मतलब चुके हमने दर्द शेला था तो कश्मीरी मुसल्मान के साथ कुछ भी होगा तो हम ताली बजाएंगे इससे हासल क्या होना है इससे न वापसी हासल होनी है न कोई शांती हासल होनी है और नहीं इतिहास एक कदम आगे बढ़ेगा वैमनस से बढ़ेगा और वैमनस से बढ़ेगा तो आप देखी रहे हैं कि कश्मीर को एक ऐसा मुहरा बना दिया गया है कि जिसको कौर नहीं पता है जिसने कभी जमू में पैर नहीं रखा वो भी किसी भी बात पर आपके आपके पूछ सकता है कि कश्मीरी पंडितों को जम निकाला गया तो आप कहां थे तो तब कौन कहां था पता नहीं आज कौन कहां है ये बहुत महत्वपूर्ण है भविश्यता करने के लिए ये साहिन बाग वाले भी जो प्रतिकात्मा घटना घटी है इस पर आपकी राए खुबसूरत है कितना खुबसूरत है मैं कश्मीर गया हुआ था संजय टिकू ने यही कहा कि मैं अलब संख्यक हूँ मैं जानता हूं हिंदुस्तान के जो बाकी इलाके हैं अनके अलब संख्यकों का दर्द अगर अलब संख्यक एक दूसरे का दर्द समझने लगे कि चाहे वो हिंदू अलब संख्यक हो उसको सारे अधिकार मिलने चाहिए जो बहु संख्यक के है और बहु 550 शिकार उनको नहीं होना चाहिए या बहु संख्यक सामपरदाइकता जब बढ़ेगी तो अलब संख्यक कैसे परशान होगा अगर ये सारे लोग समझने लगें तो यकीन जानिए कि ये सारी समस्यां अपने आप साल्व हो जाएंगी ये बहुत शुब है कि शाहीन बाग में इस चीछ को जिक्र किया गया और पहचाना गया कि एक अलबसंख्यक के रूप में कश्मीरी पंडितों ने क्या दर्द छेला था सुक्रिया इस पर हमसे बादचीत करने के लिए बहुत मुस्किल है इतिहास को समझ पाना और 15-20 मिनट की बादचीत में उसको समेट पाना तो अगर आपको पूरे इतिहास को समझना है तो हिंदी में बहुत अच्छी किताबे लिखी हैं सोब कुमार पांडे नहीं कस्मीर और कस्मीरी पंडित और एक इनकी किताब है कस्मीर नामा इतिहास और समकाल तो जाते जाते अंत में इतिहास के बारे में ही मैं इनकी किताब की भूमिका में एक बहुत अच्छी छोटी सी कविता लिखी है उसे बताते चलता हूँ हम दिखते हैं भुगोल की तरह लेकिन बस खुरोचों हमें और बहने लगता है इतिहास हमसली है या फिर किसी ना विस्कार किया हमारा सुक्रिया आप देखते रहें नियूस क्लिक